हाय दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है मेरे चैनल में। मैं पुष्पा आपके सामने और एक रेसिपी के साथ आ गई। आज का जो रेसिपी है आपको देखे तो मालूम हो जा रहा है, Green Chicken Curry है, वो भी थिक ग्रेवी वाला Green Chicken Curry बनाया है, वो भी एकदम सिंपल तरीके से बनाया। वो कैसा बनाते हैं मैं आप लोगों को बताती हूँ। और आज संडे है और घर पे बहुत सारे मेहमान थे, इसीलिए मैं वीडियो अभी डाल रही हूँ इवनिंग टाइम में। सुबह में डाल नहीं पाई क्योंकि बहुत बिज़ी था, इसीलिए। देखिए कितना अच्छा दिख रहा है, पीस भी एकदम इतना अच्छा नरम सा पका है और ग्रेवी तो बहुत अच्छा ग्रेवी बनाए हैं और इतना अच्छा बनता बल्कि मैं भी नहीं सोचा, बहुत टेस्टी वाला बना है। अभी उसके प्रोसेस में चले जाते हैं हम। उसको बनाने के लिए बहुत सिंपल तरीका है। हरा धनिया और पुदीना, हरी मिर्ची और काजू और भुना हुआ प्याज। पहले इन सभी का हम पेस्ट बना लेते हैं। हरी मिर्ची, हरी धनिया और पुदीना, काजू और भुना हुआ प्याज का पहला पेस्ट बना लेते हैं। मैं यहाँ पे वन एंड हाफ के जी चिकन के लिए जो भी मटेरियल लिया, वन एंड हाफ किचन के लिए लिया है। वन एंड हाफ से ज़्यादा है और वन एंड हाफ के जी का उतना ही लिए मसाला। देखिए चिकन ज़्यादा है, मैं मसाला ऑलरेडी बना के रेडी कर लिया है। चिकन को भी अच्छा सा नमक और हल्दी पाउडर डाल के अच्छा सा धो के तीन से चार बार धो के साइड में लगा चुकी हूँ। यहाँ पे मैं एक चम्मच के हल्दी पाउडर डाला है और डेढ़ चम्मच उतना धनिया पाउडर डाल रही हूँ। देखिए घर में पिसा हुआ सा धनिया पाउडर है। और यहाँ पे मैं काली मिर्ची डाल रही हूँ, वन एंड हाफ चम्मच काली मिर्ची भी डाल रही हूँ, क्योंकि हम ये ग्रीन कलर का बना रहे हैं तो लाल मिर्ची का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, नहीं तो हम लाल मिर्ची और काली मिर्ची दोनों में मिक्स करके ले सकते थे। और यहाँ पे मैं गरम मसाला का पाउडर लिया है और इसके बाद हम लेते हैं जीरा पाउडर, एक चम्मच उतना Garam Masala powder लिया है और एक चम्मच उतना जीरा पाउडर लिया है। और नमक आप लोग अपना स्वाद अनुसार लीजिए। मैं यहाँ पे डेढ़ चम्मच उतना डाल रही हूँ। उसके बाद में अगर कम पड़ा तो और एक आधी चम्मच उतना लूँगी, क्योंकि डेढ़ डेढ़ किलो का है तो हम दो चम्मच इजी से डाल सकते हैं, तो कम ज़्यादा कर सकते हैं नमक का। बड़ा चम्मच से एक चम्मच उतना अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल रही हूँ। अदरक लहसुन का पेस्ट तो बहुत अच्छा खुशबू आता है और टेस्ट भी बहुत अच्छा रहता है। यहाँ पे मैं एक कप भर के दही डाल रही हूँ। देखिए एकदम गाढ़ा वाला दही है, एक कप भर के लिया है मैंने दही। बहुत सारे Green Chilli Chicken देखे होंगे आप लोग, मगर ये जो बना रहे हैं ना बहुत आसान तरीके से घर में मिलते से चीज़ों से बना सकते हैं। बहुत यम्मी टेस्ट रहता है। जो हम हरी मिर्ची, हरी धनिया और पुदीना काजू का जो पेस्ट बनाए हैं ना, वो पेस्ट भी पूरा इसमें डाल लेते हैं। जितना मैं यहाँ पे ज़्यादा क्वांटिटी लिया है, आपको बोल चुका हूँ मैं इससे पहले, फिर एक बार आपको मैं दोहरा रही हूँ क्योंकि इतना सारा मसाला क्यों आप लोगों को बोलेंगे, इसीलिए देखिए मैं इतना अच्छा सा मिक्स करना है हाथों से। मिक्स करते वक्त ही आपको मालूम हो जाता है कि पीस पीस को कितना मसाला पकड़ा नहीं पकड़ा बोल के अच्छा सा मालूम हो जाता है। इसलिए आप यहाँ पे चम्मच से भी कर सकते हैं। अगर चम्मच से मिक्स कर रहे हैं बोले तो बड़ा सा भगोना जैसा लीजिए, उसमें मिक्स कर सकते हैं। मैं यहाँ पे एक छोटा सा बेसन का लिया है, उसमें मिक्स कर रही हूँ। इसे अच्छी तरह से इसी तरह से एक पाँच मिनट तक अच्छा मिक्स कीजिए, मसाले पूरे पीसेस का अच्छा सा सेट हो जाएगा। देखिए इस तरह से बहुत अच्छा दिख रहा है। देखिए मैं पूरा सेट कर दी हूँ। अब इसको मैं एक घंटे के लिए साइड में लगा देती हूँ। एक घंटा हो गया है, मैं चिकन को पूरे मसाले मिक्स करके लगा दे चुकी हूँ। जो मैंने यहाँ पे तेल ले रही हूँ वो मैं प्याज भुना सा तेल ले रही हूँ। अगर आपके पास प्याज भुना सा तेल है तो वो तेल लीजिए। साइड में बघारा चावल बन रहा है, उसका भाप पूरा इसके ऊपर आ रहा है। तेल को गर्म होने देते हैं। तेल गर्म होने के बाद मैं यहाँ पे हंडी में बना रही हूँ। आप भगोने में भी बना सकते हैं या नॉन स्टिक में भी बना सकते हैं। यहाँ पर मैं थोड़ा सा स्पाइसेस लिया है, दालचीनी, इलायची और शाहजीरा, लौंग, और यहाँ पे मैं और दो हरी मिर्च लिया है, उसको बीच में से काट के डाल दिया है। इसको थोड़ा सा फ्राई होने देते हैं। मैं फ्लेम को यहाँ पे लो फ्लेम में लगाया है। जो स्मोक आ रहा है वो बिरयानी का है, इसका नहीं होता है। यहाँ पे मैं और एक चम्मच भर के अदरक लहसुन का पेस्ट डाला है। अदरक लहसुन पेस्ट तेल में डाल के भुने तो अच्छा सा खुशबू आता है, बहुत अच्छा खुशबू आता है। देखिए पूरा उड़ रहा है। अब इसको अच्छा सा भुनने देते हैं। अदरक लहसुन का पेस्ट अच्छा सा भुन चुका है। पहले से हम जो मसाला मिक्स करके लगा दिए हैं वो उसमें डाल देते हैं चिकन को। मैं चार गैस पे जो है ना, चार बर्नर है गैस है मेरा, उस पर चार पे चार चल रहा है, तो थोड़ा सा कंजस्ट हो रहा है डालने में। देखिए मैं अभी डाल दिया। इसको अच्छा सा मिक्स कर लेते हैं। पहले फ्लेम को मीडियम फ्लेम में लगाइए। मीडियम फ्लेम में लगा के इसको अच्छा सा मिक्स कर लेते हैं। देखिए एक घंटे से ज़्यादा लगा चुकी हूँ मैं। अच्छा सा मसाले पूरे पीसेस का अच्छा सा मसाला पकड़ चुका है और ये जल्दी भी फ्राई हो जाएगा क्योंकि हम एक घंटे से ज़्यादा लगाए। जितना आप लोग ज़्यादा देर लगा के उतना अच्छा जल्दी से चिकन पक जाता है। इसीलिए देखिए मैं अच्छा से एक बार मिक्स कर चुकी हूँ।
थोड़ा सा मसाला है उसमें, इसलिए मैं दो तो दो से तीन स्पून उतना पानी डाला है। पानी डाल के मसाला इसमें डाल देती हूँ। डाल दे के अच्छा सा मिक्स कर लेते हैं, क्योंकि मसाला वेस्ट नहीं होना है। तो ग्रेवी हम पहले ग्रेवी कम लगा रहे हैं, तो पूरा मसाला जो है ना पीसेस को अच्छा सा पकड़ चुका है। देखिए अभी इसी बार एक बार अच्छा सा मिक्स कर देते हैं। मिक्स करके लगा देना है, क्योंकि हम बार बार मिक्स नहीं करेंगे, एक से दो बार ही मिक्स करेंगे, क्योंकि जैसा जैसा पकते रहता है ना तो बार बार मिक्स करें तो जो पीस पकने के बाद टूट जाता है। इसीलिए मैं यहाँ पे फ्लेम को मीडियम फ्लेम में लगा रही हूँ। मीडियम फ्लेम में लगा के पाँच से सात मिनट तक पका लेते हैं। ढक्कन लगा दे के पाँच से सात मिनट तक पका लेते हैं। एक बार चेक कर लेते हैं। देख लिए कितना अच्छा ग्रेवी ग्रेवी दिख रहा है। देखिए एक बार सिंपल से हल्का सा मिक्स कर देंगे। मिक्स कर दे के इसको फिर से ढक्कन लगा देंगे। ढक्कन लगा दे के इसको एक तीन मिनट तक लो फ्लेम में पकाएंगे। लो फ्लेम में पकता है ना तो इतना अच्छा परफेक्ट पकता है चिकन। तीन मिनट हो चुका है, एक बार हम चेक कर लेते हैं। देखिए ग्रेवी कितना अच्छा दिख रहा है, बहुत अच्छा दिख रहा है। इसको एक बार मिक्स करते हैं, बीच में मिक्स करते हैं ताकि पीसेस जो है ना टूट ना पाए। देखिए लाइटली मिक्स किया, मैं ज़्यादा मिक्स भी नहीं किया है, लाइटली मिक्स किया है। और ग्रेवी देखिए कितना थिक है। मैं इसमें पानी भी नहीं डाला है, क्योंकि ऑलरेडी जो हम दही डाले हैं चिकन में भी से भी थोड़ा पानी निकलता है, इसीलिए मैं पानी नहीं डाला है। यहाँ पे मैं आधे चम्मच उतना Garam Masala डाल रही हूँ। हम पहले ज़्यादा डाल चुके हैं, इसलिए मैं आधे चम्मच उतना Garam Masala डाल रही हूँ और आधे चम्मच उतना काली मिर्ची पाउडर, क्योंकि जब पकते वक्त डालते हैं ना बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अगर आप लोगों को इसी वक्त नमक अगर कम दिखा तो सेट करके डाल दीजिए। और यहाँ पे आधे चम्मच उतना धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर और काली मिर्ची पाउडर, Garam Masala पाउडर पूरे एक आधे आधे चम्मच उतना डाल दिया है। देखिए डालने के बाद एक अच्छा से एक बार मिक्स कर लेते हैं, क्योंकि हम जो आप भी डाले हैं ना मसाले अच्छा सा पक सके। देखिए मैं ज़्यादा भी मिक्स नहीं कर रही हूँ, जस्ट ऐसा मिक्स कर दे रही हूँ। मिक्स कर दे के इसको हम और एक दो मिनट तक पका लेते हैं, ताकि अभी हम जो मसाले डाले हैं ना ये अच्छा सा पके, इसलिए दो मिनट तक रख देते हैं। यहाँ पे ज़्यादा स्मोक क्यों आ रहा है, दो तीन साइड में से भी गैस चल रहा है, वो स्मोक ज़्यादा आ रहा है। देखिए अभी मैं ढक्कन लगा दिया है। ढक्कन लगा दे के और एक दो मिनट तक पका लिया है। देखिए ग्रेवी कितना थिक ग्रेवी आया है और बहुत अच्छा दिख रहा है। देखिए मैं लाल मिर्ची का बिल्कुल इस्तेमाल ही नहीं किया है। Green Chicken Curry बन चुका है। देखिए अभी एक बार हम पीस चेक कर लेते हैं। देखिए कितना अच्छा पक चुका है, एकदम परफेक्ट पीस भी पक चुका है। इसको पकने में 10 से 15 मिनट या बहुत बोले तो 20 मिनट, लो फ्लेम में लगाए तो 20 मिनट, नहीं तो मीडियम टू लो फ्लेम अगर सेट करके लगा रहे बोले तो 15 मिनट में ईजी से पक जाएगा। ये हंडी है, बंद करने के बाद भी आपको 2 से 3 मिनट तक पकता है, इसलिए वो टाइम सेट करके आप लोग पका लीजिए तो बहुत अच्छा रहता है। यहाँ पे मैं थोड़ा सा एक चम्मच उतना सूखा मेथी डाल रही हूँ। सूखा मेथी डाले तो अच्छा टेस्ट बनता है, इसलिए सूखा मेथी डाल रही हूँ। आज घर में Green Chicken और बघारा राइस, बघारा बैगन और मटन दालचा ये पूरे बन रहे हैं, चारों पे चार बन रहे हैं। मैं आपको <laughs> एक ही शेयर कर रही हूँ। और हरा धनिया डाल रही हूँ, एक आधा कप उतना हरा धनिया डाल रही हूँ। आप जितना हरा धनिया डालते हो उतना अच्छा रहता है, दिखने में ही नहीं टेस्ट में भी उतना अच्छा आता है। वो फ्लेवर जो है ना बहुत अच्छा रहता है। हरा धनिया डालने के बाद एक बार लाइटली ऐसा मिक्स कर लेते हैं। देखिए इस तरह से एक बार मिक्स कर लेते हैं। देखिए अभी तो ये डन हो चुका है, अच्छा सा बन चुका है। देखिए ग्रेवी भी कितना अच्छा थिक ग्रेवी आ गया है। और इसको हम ढक्कन लगा देते हैं। ढक्कन लगा देके एक, एक से दो सेकंड तक देखिए एकदम परफेक्ट बन चुका है। जैसा हम ग्रेवी चा, चाहते थे वैसी ग्रेवी बना है। ज़्यादा लिक्विड भी नहीं और ज़्यादा थिक भी नहीं, जैसा हमको ग्रेवी चाहिए वैसा ग्रेवी बन चुका है। देखिए एकदम ग्रीन कलर का बन चुका है green chicken curry, green chicken gravy भी बोल सकते हैं आप लोग, जो नाम देते हैं वो नाम ले सकते हैं। देखिए मैं बना चुकी हूँ एकदम आसान तरीके से और जो घर में मिलते हैं वही चीज़ों से बनाया है और इसको इतना शानदार बनाया है। देखिए बहुत यम्मी टेस्टी। मैं तो Green Chicken Curry तो बना चुकी हूँ। अगर आप लोगों को मेरा रेसिपी बनाने का तरीका, अगर मेरा रेसिपी पसंद आए तो आप लोग ज़रूर एक बार ट्राई करिए। ट्राई करके मेरे को कमेंट में बताइए कैसा बना है। मैं आपको एक बार पीस बताती हूँ ये कैसा बना है। देखिए कितना अच्छा बना है, बहुत बहुत अच्छा बना है और एकदम थिक ग्रेवी बन जैसा बना है। आप लोग होटल में जाके ऑर्डर करें तो जैसा रहता है उसी तरह से बना है। अगर आप लोगों को पसंद आए तो आप लोग भी बनाइए, फैमिली के साथ एंजॉय कीजिए और मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, बेल आइकन दबाना भूलिए मत, जो भी वीडियो बनाऊंगी ताकि आप लोगों तक पहुंच सके। तब तक के लिए अलविदा।